भरत में e-commerce वेबसाइट पर शॉपिंग करने का ट्रेंड बड़ी तीजी से बढ़ रहा है। बड़ी तो भविश्य में आपको अच्छा खासा लाब होगा। Portable Document Format, XPS इत्यादी फाइल होती है। लेकिन इन में से सबसे अधिक प्रचलेट PDF फाइल है। आप चाहें तो अपने द्वारा लिखी हुई किताबें और लाइन बीच सकते हैं या फिर आप अन्य लेखक के द्वारा लिखी के किताबों की भी बिकरी कर सकते हैं। इबुक के लाइबुक का बिजनस शुरू करने से पहले आप इसके बारे में सारी जानकारी अच्छे से चुटा लें ताकि आपको भविश्य में किसी प्रकार की परिशानी का सामना ना करना पड़े। बता दें, इबुक बिजनस करने से आपको पैसे का फायदा तो होता है, साथ ही कस्टमर के लिए भी काफी फायदे मन्द होती है, इसलिए इबुक की डिमांड मार्केट में अधिक बढ़ रही है, इबुक के लिए आपको अधिक पैसा खर्च नहीं करना होगा, इसे आप के द्वारा भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसे खरीदने के लिए आपको मार्केट नहीं जाना पड़ेगा और घर बैठे बैठे ही आप अपनी पसंद की किताब पढ़ सकते हैं, इबुक बिकरी का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपको इन पुस्तकों को एक स्थान से दू प्रेट नहीं होती है, इसके लिए जस साइट से आप उस तक बेशना चाहते हैं, उस साइट पर आपको अपना अकाउंट ओपर करना होता है, आप चाहें तो अपना अकाउंट किसी की मदद से भी क्रियेट कर सकते हैं, इसके लिए आपको थोड़ा पहुँच चार्ज दे आप चाहें तो अपने बुक को Android Play Store पर भी बेच सकते हैं, इसमें कुछ हिसा Google को देना होगा, इसके अलावा Apple Store यहां पर भी आप किताबों की बिक्री कर सकते हैं, इसका सबसे खास फायदा यह होगा कि आपको इसमें किसी और को पैसा नहीं देना होगा, बलकि पूरा का पू बुक चोर, बाइन से यूज़ यूज़ बुक्स फेक्टरी, बुक ठेला, बुक बाई की लो, बुक्स यारी, बुक्स बाई की लो, ऑनलाइन किताबे बेचनी का फायदा, ऑनलाइन किताबे बेचनी से आपको अपना देश बर में पहलाने का मौका मिलता है, ग्राहों को बेहतर अनभव मिलता है, साथ ही आप इससे अपना ब्रैंड वैल्यू बढ़ा सकते हैं, एक ही क्लिक पर आप लाखो कस्टमर तक अपने बुक पहुचा सकते हैं, सुरक्षित और समय पर आपके पैसे का भुक्तान हो जाएगा, इसके अलावा आपको किताबे बेचनी के ल यह भी आपको लाइसेंस लेने कि जरूरत होगी, इसके लिए आपको Limited Liability Company के तहत लाइसेंस बनवाना होगा, करें बुक की मामेटिंग, यह बुक की मामेटिंग करने के लिए आपको डिजितल मामेटिंग सीख नी पढ़ेगी, आपको बुक की डिजाइनिंग पर खास धि ठीक उसी तरह आपको भी अपनी बुक तयार करनी है। इससे किताब की खुबसूरती बढ़ेगी और लोगों का बन पढ़ने के लिए उत्सुक्त होगा। इससे सेल्स बढ़ाने में भी फायदा होगा। आपको अपने e-store में किताबों का अधिक सेधिक कलेक्शन रखना ताकि कस्टमर को अपनी पसंद के अनुसार सारे किताबे मिल जाए। ऐसा करने से आप कम समय में अधिक लोगों को अपने बिजनस से जोड़ पाएंगे और आप अच्छी कमाई भी कर पाएंगे। e-store में कितनी रखनी होंगी किताबे। e-book store में किताबों के लिस्ट को समय समय पर अपडेट करते रहें। आप इसमें नईनी किताबों को जोड़ते रहें। इसके लिए आप Science Fantasy, साहित्य, Detective Books, Astrology और Health की किताबे शामिल करें। आपके e-store में कम से कम 400 से 500 किताब तो होनी ही चाहिए। बता दें आप अपनी store में जुतना अच्छा collection रखेंगे आपके पास उतने ही ग्रहा काएंगे। आप online किताबे बेशनी के लिए अपनी store में मशूर लेखो को किताबें अवश्य रखें। कैसे कमाए e-book से पैसे ? e-book से पैसे कमाने के लिए आपको सबसे पहरे google book store पर एक account create करना पड़ेगा। इसके लिए google play book का partner center में apply करना होगा। इसके बाद आपको google की तरफ से message आने का इंतजार करना होगा। market में किताबों का मुल्य 100 से लेकर 500 तक होता है। इसके लावा किताबों का मुल्य इनके लेखक के अनुसार भी तैह होता है। एक research के अनुसार online किताबें बेचने का कारोबार काफी तेजी से बढ़ रहा है। पिछटे साल के तुल्ला में किताबों की online बिक्री 300 प्रतीशत बड़ी है। ऐसे में आप e-book बिक्री बिजनस में महीनों में लागों की इंकम कर सकते हैं। हाला कि आपके इंकम आपके किताबों की सेलिंग पर तैह होती है। जितनी जादा किताबें बिकेंगी आपकी कमाई में भी उत्रा मुनाफ़ा होगा। आपके बिजनस का सचा साथी